नमस्ते से काल सबको दिस साहल गौर्य और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं ट्रिपल आईटी एम गौलियर के बारे में यह काफी जादा पुराना और बहुत बढ़िया ट्रिपल आईटी माना जाता है जूकि यार आईटी इसको भी टकतर दे रहा होता है तो इस व उनको चेक आउट नहीं किया है तो डिफिनीटली जाकर चेक आउट कर लेना ट्रिपल आईटी यार प्लेलिस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा अब बिला किसी देरी के वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं यहां पर आप लोग देख सकते हो यह ट्रिपल आ माना जाता है जल्दी से यार इंट्रोड़क्शन देख लेते हैं एस्टबलिश हुआ था नाइटी नाइटी सेवन में तो यहां पर यहां पर आपको कम देखने हो मिलेगी तो आर वाई आपका काफी बढ़िया निगल के आएगा आपका यह पब्लिक प्राइवेट पाट को सांसर की कांसलिंग के थुम आका एडमिशन हो रहा होता है यह आरा आपको सारे के सारे आपके याप्लाटी में对 में ही एकाश की बात करें तो यहा पर काफी सारे आएड-एड़ आं कर दिये गए हैं लास्टि एर पहले है आपका सरफすपी ऑससी होता था ma ब्लस एंटेक हो गया और इटीग्रेटेटीटेट इटेक प्लस M.B.A. होता था इट में लेकिन लास्ट यह दो कोर्स आपके आड किये गए यह इस लेक्रिकल एंड इलेक्ट्रोनिक्स और मैंतेमाटिक्स और साइटिफिक computing यह आपके दो नए courses हैं जो कि यार अगें काफी अच्छा perform करने वाले हैं definitely तो यह हो जाते है courses इनी की यार seat matrix भी आपे आप लोग देख सकते हो यह overall seat matrix बता रखी है female quota भी आप लोग को देखने को मिल जाता है जो कि in general यार काफी कम ट्रिपल आइडी में देखने हो मिलता है overall 295 seat से इसका स्क्रींशॉट हो यह ले सकते हो नहीं तो यह सारी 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 पीडियेस हो गया है ना सारे सारे आपकी ट्रिपल आइडी की टेलिग्राम चैनल पर डल रही होंगी कुछ ट्राइम में तो यह जादा seat matrix इन्हीं की यार कट आफ भी देख लेते हैं हम जल्दी से कट आफ की बात करूं यह सारी सारी कट आफ है और यह आपको एक शॉट ही मिल सके कि आपका पर्डिकुलर्ली इस कैंपस में हो जाएगा या नहीं होएगा इसलिए टार्गेट आपको इनी पर्टिकुलर रैंक्स को करना है यह भी यह बोरिंग पार्डर जादा है डिसक्रस नहीं करूं इसका भी स्कीन शॉट ले सकते हो नहीं तो आप लोग कोई पीडिएफ तेली नाव चैनल पर मिल रही होंगी बहां से जाकर आप लोग चेकऊट कर लेना अब आते हैं जल्दी से अपनी प्लेश्मेंट के उपर प्लेश्मेंट की बात करें काफी ज्यादा amazing placements रहने वाली है, पहले point पे आएं, highest package 65 LPA आप लोग को देखने हों मिल जाता है, बहुत ज़ादा बढ़िया package है, average package की बात करें, 21.7 LPA चला जाता है, जो कि again यार, बहुत सारी आपकी IITs को भी टकर दे रहा होगा, और median package की बात करें, again 14 LPA, जो कि again आपकी बहुत सारी IITs को ठकर दे रहा होता है, यहाँ पर 85% of students आपकी place हो जाते हैं, decent percentage है, 8 plus pointer pointer मतलब होता है, CGP आपका वो याँ decent रहता है, और यह सारे के सारे आपके NITs और triple IDs के ओपर लागू होता है, अगर यार आप इतना ले आते हो, आप सारी companies की coding now, जो की first round होता है, उसमें आप बैट पाते हो, internship provide की जाती है, PPO मिल जाता है, PPO होता है, pre-placement offer, मतलब यार, अगर आप किसी जगे पर internship कर रहे हो, उस company को आपका काम पसंद आते हो, आपको direct hire कर लेते हैं, उसे हम PPO बोलते हैं, अब कुछ बहुत बढ़ी है, बहुत amazing packages जो देती हैं, उनके बारे में बात कर ले यार, बहुत जादा amazing companies है, बहुत बड़िया-बड़िया packages देती हैं, सारी-सारी companies, यह सारी यार, यहाँ पे इस college के अंदर आ रही होती है, बच्चों को recruit करने, तो यार, बहुत अच्छी बात है, एक से एक बढ़ के हाँ पे companies देखने को मिलती है, अब यार, कुछ stats आप को दिखा आता हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हो percentage of students place, हर एक particular branch के बता रहे हैं, जिसमें ने आपको बताया, दो branches last year, यह एड होगी है, इसलिए उनका stats आपको तीन साल बात देखने हों मिलेगा, तो यहाँ पे आपका computer science में 90 percentage हो जाते हैं, बाकि यार, Mtech integrated वाले में 84%, और integrated MBA वाले में 80%, overall 85% of students place हो जाते हैं, यहाँ पे आप आज जाते हैं, आपने maximum package पे, तो maximum package देख सकते हूँ, CAC में आपका 65 LPA, integrated Mtech वाले में 65, और MBA वाले में 50 LPA के आसपास, जो कि यहाँ तीनों में देखा जाए, तो बहुत अच्छे अच्छे packages आपको देखने हों मिलत जाता है, overall 21.7 LPA आपका आजाता है, और median package की बात करें, यहाँ पे 15 LPA आपका computer science का आजाता है, काफी जाता बढ़िया यहाँ पैकेज हैं, अगर हम देखें B.Tech में, इसके अलावे याँ, integrated M.Tech वाले में 14.10 और 14 आजाता है, integrated MBA वाले में, तो आप बहुत बढ़िया आपकी placement strats है, अगर आप लोग को एक college मिल रहाना, कोई भी branch मिल रही है, आख बंद करके आप लोग को ले लेना चाहिए, कुछ सोतिय की ज़रूरत नहीं है, अब याँ जल्दी से आ जाते हैं, अपने infrastructure के उपर, placement मैंने अच्छे से cover कर दी है, कोई भी doubt होता है, definitely comment box में पूछ सक faculties काफी ज़ादा अच्छी देखने हो मिलती है, सारी-सारी PhD holders है, जो कि यार बहुत बड़ा plus point है, definitely, Wi-Fi enabled campus है, good speed देखने हो मिल जाती है, sports की बार करें, सारी-सारी sports देखने हो मिलते है, football, cricket, basketball, badminton, gym, table tennis, squash अगेरा, इसके अलाब यार, startup culture भी promote किया जाता है, incubation center देखने क भी मिल रही होंगी, अगर आप research में interested हो, definitely, this college is for you, इसके अलाब यार, आपको हैंपे canteen, stationer shop, xerox shop, यहांपे, health center, bank, ATM, post office, इस सारी चीज़े देखने हो मिल जाती है, तो infrastructure भी top notch देखने हो मिल जाती है, थोड़ा बहुत पुराना है, लेकिन सारी facility देखने को मिल जाती है, अब जल्दी से देख लेते हैं, fees structure जैसे मैंने आपको बताया, कम fees रहती है, 73,000 per semester के आसपास आपकी fees रहेगी, बाग की triple IDs की 1,00,000 प्लस ही रहती है, mostly जो भी आर आपकी public private partnership में आते हैं, बाग यह 16,700 आपकी one time fees रहती है, जो कि आर आपको सिर्फ एक बार देनी होती है, first 10,000 रुपीज रहती है, आपकी institution fees, और यार इसकी चल जाती है, 2500 होस्टल की चल जाती है, आपकी question money, यार लास्ट में आपकी refundable होती है, यह हो जाता है, यह हो जाता है आपको overall fee structure, जल्दी से होस्टल के ऊपर आएंगे, होस्टल की बात करें, टीन boys hostel, एक girls hostel देखने हो मिल है, girls to boys ratio, 1 to 5 के आसपस रहता है, bed table, bookshel बगएर, यह basic चीज़े आपको सारे rooms में मिल जाती है, और सबसे बड़ा plus point है, सारे students को single sharing room मिल रहा होता है, सारे students को जो कि यार बहुत बढ़िया चीज़, आपकी privacy maintained रहती है, wifi facility आप लोग को देखने हो मिल जाती है, जो कि यार का करना चाहो यार, computer rooms में आप जाकर कर सकते हो, यार काफी जादा बड़िया facility है, इसके अलावे यहाँ पर आपको common washroom देखने हो मिल जाते है, cleanless रखी जाती है, common rooms मिल जाते है, जहाँ पर TV होगा, आपकी indoor games होगी, और यार बाकी outdoor games भी मिल जाती है, जैसे कि आपका यार badminton हो गया, basketball हो गया, यह सारी facility हो गया भी आपको hostel में दी गई है, mess food मिल जाता है, जो कि है decent रहता है, बाकी coffee timing की बात करें, 10 p.m रहता है, specifically girls के लिए, boys के लिए, ऐसा कोई timing हो गया नहीं है, chill out है, इसके बाद यार कुछीजे रहेगी है, तारस fest clubs हो गया उसके बारे मिल बात club, road track club, robotic club, generalist club, तो इसके अलावा भी बहुत सारे clubs हैं, definitely जाय करो, पार्ट ले करो, आपकी बहुत सारी skills हो गया, इन clubs हो गया में पार्ट लें से, इसके बाद या, attendance की बात करें, 75% का यार भहता है, almost सारे के सारे आपके IIIT में, बाकी यार आपके seniors हो गया अच्छे से बता अगर आप लोग कोई भी चीट जाने हैं, कोई भी डाउट होता है, definitely यार आप लोग कमेंट बॉक्स में पूच सकते हो, अगर आप लोग ने यहां तक इस वीडियो को देख लिए, definitely या, like बटन दबादना, काफी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है, इसके साथ सारे हम almost सा हमारे ट्रिपल आईडी कवर कर चुके हैं, कुछ यार, दो, तीन ही ट्रिपल आईडी रहेंगे हैं, जिनको हम आने वाल टाइम में definitely कवर कर देंगे, तो अगर आप लोग ने चेक आउट नहीं किये, definitely जाका चेक आउट कर लो, link आप लोग को description में मिल लेंगे, तो अगर स कर दो क справती हैं, जाका चेक आउट कर देंगे, जाका चेक आउट कर दो, जाका आईडी कर देंगे, जाका चेक